हम तो भाई जैसे हैं वैसे रहेंगे।
Rahul dravid अगर गुस्सा नहीं होंगे तो भाई क्या होंगे, क्योंकि मैच से ठीक पहले आज rahul dravid ने वही चीजें प्रैक्टिस करके दिखाई कि भाई तू आउट कहां हो रहा है, क्योंकि वाइड ऑफ स्टंप पे rishabh pant को कोई भी बॉलर स्पेशली स्पिनर आके जब बॉल डालता है, ये इसकी रेंज से बॉल बाहर चला जाता है और ये मारने जाता है और बॉल ऊपर खड़ा हो जाता है। सेम टिपिकल आज भी वैसे ही आउट हुआ है। और rahul dravid बहुत ज्यादा गुस्सा था जब ये आउट होके जा रहा था अंदर, क्योंकि मुझे नहीं पता लगता कि अब क्या करेंगे। एक्स फैक्टर है, एक्स फैक्टर है, अरे यार ये कैसा एक्स फैक्टर है जिसने आज तक एक भी टी ट्वेंटी मैच नहीं जिताया है। टेस्ट मैच में इसने ब्रिलियंट पारियां खेली हैं, उससे कोई डिनाई नहीं कर सकता, लेकिन हम ऐसे जीतेंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। एक तरफ इंग्लैंड जो कि ऐसी की तैसी कर रही है, चाहे वनडे हो, चाहे टी ट्वेंटी हो, चाहे टेस्ट मैच हो, मतलब यार वहां पे 500-500 रन लगा रहे हैं वनडे में और हमारे जुलूस निकले पड़े हैं। हमें पहले बैटिंग जब आती है इंडिया की, हमें समझ ही नहीं लगता हम कौन से गियर पे बैटिंग करें। rishabh pant का टाइम आ चुका है, इसको कम से कम एक दो सीरीज के लिए इसको ड्रॉप किया जाए, ना कि रेस्ट दिया जाए। आयरलैंड के अगेंस्ट ये रेस्ट पे है, लेकिन अच्छा देखो हमारे पास भाई ईशान किशन है, हमारे पास डीके है, हमारे पास संजू है यार, संजू सैमसन है जो कि एक कंप्लीट क्लासिक प्लेयर है। rishabh pant का टाइम आ चुका है। मुझे आप लोग कमेंट करके बताइए। देखिए टेस्ट मैच में कोई डिनाई नहीं कर सकता इसकी अचीवमेंट। मैं आज भी कहता हूं rishabh pant टेस्ट क्रिकेट में आधे घंटे में मैच का सत्यानाश कर सकता है, मतलब हारे हुए मैच को हमें ये जिता सकता है और जिताए हुए को हरा भी सकता है। इसमें कोई दो डाउट, इसमें कोई डबल, अ, बात नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन टी ट्वेंटी में जितनी इससे उम्मीदें थी उसके ये आसपास भी नहीं दिखा। अब हार्दिक पांड्या की बैटिंग देखो यार, वो आदमी मिच्योर हो गया। कब कैसे मिच्योर हुआ हार्दिक पांड्या? हार्दिक पांड्या को सेटबैक मिले, बहुत बड़े-बड़े सेटबैक मिले हैं उसको, तब जाके अकल ठिकाने पे आई है। मुझे लगता है rishabh pant को भी वो टाइम आ गया जब इसको एक जबरदस्त सेटबैक देना चाहिए बीसीसीआई को, इसकी अकल ठिकाने आ जाएगी। फ्यूचर है मानता हूं, लेकिन अभी टाइम है इसको बाहर फेंकने का। कमेंट करके बताइए एग्री करते हो इस बात से या नहीं करते हो। Thank you so much.
नहीं, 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 बस, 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 अरे नहीं भाई।